नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आज की इस नई क्लास में। चलिए दोस्तों, आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा लोग क्लास से ज्वाइन हो जाइए, क्योंकि आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं हिंदी के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर के बारे में, जो कि नई शिक्षा नीति पर आधारित होंगे। वो सारे क्वेश्चन और आंसर मैं आपको बताने वाला हूँ। आप सभी को ये भी मालूम है कि इस बार सेमेस्टर पैटर्न इस बार एग्जाम में होने वाला, तो उसी पे आधारित सारे क्वेश्चन होने वाले हैं। तो ध्यान से समझेंगे वीडियो को, तो मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ आपको काफ़ी मदद मिलेगी इस वीडियो में, क्योंकि इस वीडियो मैंने फिल्टर करके क्वेश्चन रखे हैं और छाट छाट के क्वेश्चन मैंने और उसका आंसर प्रोवाइड करने की कोशिश की है, जो कि आपके एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल साबित हो सकते हैं। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में हम कुछ क्वेश्चन आपको बताएंगे अतिलघुत्तरीय के और कुछ क्वेश्चन बताएंगे लघु उत्तरीय के, दोनों का आपको आंसर भी बताएंगे और उसको समझाने का प्रयास भी करेंगे। ठीक है, बिना देरी के वीडियो में आगे बढ़ते हैं और कि क्वेश्चन आपको हम समझाने का प्रयास करेंगे, क्योंकि क्वेश्चन पढ़ेंगे तो ध्यान से समझिएगा। ठीक है, और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Telegram चैनल का लिंक भी है, उससे ज्वाइन भी ज्वाइन हो जाइएगा। ठीक है, तो मैंने इससे पहले जो वीडियो बनाई थी हिंदी की थी, ठीक है, बीए हिंदी, आज की इस वीडियो में जो भी क्वेश्चन होने वाले वो बीए हिंदी के होने वाले, क्योंकि इस बार first year, second year, third year तीनों ईयर में जो पैटर्न होने वाला एग्जाम का वो सेम ही होने वाला, तो तीनों ईयर के छात्रों के लिए इंपॉर्टेंट है, ये ध्यान में रखिएगा। ठीक है, तो इससे पहले मैंने क्वेश्चन आप लोग भी कुछ क्वेश्चन मैंने आपको बताए थे, एक नंबर से शुरू किया था तो उसमें मैंने 25, फिर 25 से लेकर साथ में 45, फिर 45 से लेकर इसी तरह मैंने 50-60 क्वेश्चन प्रोवाइड किए हैं आप लोगों को इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट। तो आज की इस वीडियो हम बात करेंगे 73 नंबर क्वेश्चन से। ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन है, यानी आप लोग कह सकते हैं 73 नंबर या फिर पहला भी कह सकते हैं, आज के इस वीडियो का पहला क्वेश्चन है। ठीक है, ठीक है, सोवियत लैंड, ठीक है, सोवियत लैंड नेहरू पुरस्कार केदारनाथ अग्रवाल को कब और कहाँ, ठीक है, कब और सॉरी कब और किस कृत पर मिला था? तो ठीक है, सोवियत लैंड नेहरू पुरस्कार केदारनाथ जी को, ठीक है, केदारनाथ जी को आ, उन आ, सन 1973 में, ठीक है, 1973 में उनके रंग नहीं रंग बोलते हैं काव्य संग्रह पर मिला था। याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। केदारनाथ जी को सोवियत लैंड पुरस्कार जो है वो सन 1973 ईस्वी में फूल रंग नहीं बोलते काव्य संग्रह पर मिला था। यहाँ पर थोड़ा कट गया तो ये फूल है, ठीक है, याद रखिएगा फूल, और इसके आगे लिखा है नहीं रंग बोलते हैं, तो याद रखिएगा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है। इसी में नेक्स्ट क्वेश्चन आपको मिल जाएगा केदारनाथ से संबंधित, लिखा है कि केदारनाथ अग्रवाल की रचनाओं का नामों लिख कीजिए। इस क्वेश्चन का मतलब है कि केदारनाथ की जो भी रचनाएं हैं, जो भी कृतियां हैं, उनके आप लोगों को नाम लिखना है। आपके इच्छा अनुसार आप चाहे आपको आंसर शीट मिलेगी तो उसमें आप लोग चाहे कामा का कामा वाइज करके लिख दीजिएगा या फिर पॉइंट वाइज लिख दीजिएगा या नंबरिंग डाल के भी लिख सकते हैं। इसमें तो कॉमा लिखा, आप लोग नंबर डाल दीजिएगा। ठीक है, नंबर 1 ये है, नंबर 2 ये है, नंबर 3 ये। तो जो केदारनाथ अग्रवाल की जो रचनाएं हैं वो निम्नलिखित हैं। पहली है युग की गंगा, दूसरी है नींद के बादल, और नींद के बादल, फूल नहीं रंग बोलते हैं, गुल मेहंदी, अपूर्वा, आत्मगंध, पुष्पदीप, जामुन, ठीक है, जामुन जलतू, खुली आँखें, ठीक है, खुली आँखें, खुले डैन, विचार बोध, पतिया, तो इत्यादि हैं इनकी जो प्रमुख रचनाएं, जो कि जिनके नाम मैंने आपको बताए। तो ये याद जरूर करिएगा, कुछ ही आप लोग रचनाएं याद कर लीजिएगा, चार से पाँच ही, तो आपको पूरे नंबर मिल जाएंगे, इसका टेंशन मत लीजिएगा, ठीक है। लेकिन कुछ कृत्य जरूर आप लोग इनकी याद कर लीजिएगा, केदारनाथ अग्रवाल की जो मैंने आपको बताई हैं, ये जो निम्नलिखित हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सुदामा प्रसाद पांडे धूमिल का जन्म कब और कहाँ हुआ था? तो सुदामा प्रसाद पांडे जो हैं कवि हैं, जो धूमिल का जन्म जो है, इनकी धूमिल जो इनको उपाधि मिली है, ठीक है, इनका जो जन्म कब और कहाँ हुआ था, तो आपको शॉर्ट आंसर है, यानी कि अति लघुत्तरीय क्वेश्चन है, तो ज़्यादा डिटेल में नहीं लिखना है, बस दो ही तीन लाइन में आप लोगों को लिख देना है। तो लिखा है सुदामा प्रसाद पांडे धूमिल का जन्म सन उन, ठीक है, जन्म 9 नवंबर सन 1936 ईस्वी में वाराणसी नगर के समीप खेवली में हुआ था। याद रखिएगा, वाराणसी नगर के समीप खेवली में हुआ था 9 नवंबर 1936 में, याद रखिएगा। और लिखा है कि धूमिल यानी कि धूमिल सुदामा पांडे जी की जो उपाधि है, धूमिल की रचनाओं का नामोल्लेख कीजिए। तो धूमिल की बात की जाए तो आप लोग समझ जाइएगा सुदा, सुदामा प्रसाद पांडे जी की बात हो रही है, ठीक है। तो धूमिल की जो प्रमुख कृतियाँ हैं वो निम्नलिखित हैं। पहला है संसद के सड़क तक, दूसरा है कल सुनना मुझे, और नेक्स्ट है सुदामा पांडे का प्रजातंत्र। तो ये निम्नलिखित इनकी प्रमुख रचनाएं जो कि आपको याद रखना है, कुछ ना कुछ याद जरूर रखिएगा क्योंकि आपके एग्जाम में इस क्वेश्चन इनके इनसे संबंधित एक ना दो क्वेश्चन आपको देखने को जरूर मिलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है कि धूमिल को साहित्य अकादमी पुरस्कार उनकी किस कृत, सॉरी, धूमिल को साहित्य अकादमी पुरस्कार उनकी किस काव्य कृत पर कब मिला था? तो कब मिला था ये भी आपको मिल जाएगा इसमें आंसर। लिखा है कि धूमिल को साहित्य अकादमी पुरस्कार उनकी कल सुनना मुझे नामक काव्य कृत पर सन उन्नीस सौ उन्यासी में मिला था। याद रखिएगा, कल सुनना मुझे नामक काव्य कृत पे उन्नीस सौ उन्यासी में इनको मिला था, ठीक है। कौन सा? साहित्य अकादमी पुरस्कार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिखा है कि त्रिलो-, त्रिलोचन शास्त्री का जन्म कब और कहाँ हुआ था? तो त्रिलोचन शास्त्री का जो जन्म है कब और कहाँ हुआ था आप लोगों को लिखना है, यहाँ, यहाँ पर आंसर आपको मिल जाएगा। त्रिलोचन शास्त्री का जन्म सन, ठीक है, त्रिलोचन शास्त्री का जन्म 20 अगस्त सन 1917 ईस्वी को, ठीक है, गांव चिराना पट्टी जिला सुल्तानपुर में हुआ था। इनके बचपन का नाम, मूल नाम वासुदेव सिंह था, याद रखिएगा। इनका जो जन्म है 20 अगस्त 1917 को चिराना पट्टी जिला सुल्तानपुर में हुआ था। इनके बचपन का नाम, ठीक है, वासुदेव सिंह है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, त्रिलोचन शास्त्री के रचनाओं का नामोल्लेख कीजिए। तो त्रिलोचन शास्त्री के जो रचनाएं इनके निम्नलिखित है। नंबर एक है धरती, गुलाब और बुलबुल। नेक्स्ट है दिगंत, और इसी में नेक्स्ट है उस उस जनपद का कवि हूँ। और नेक्स्ट है अमोला शब्द। और नेक्स्ट है अनकहानी भी कुछ कहनी है। और नेक्स्ट है फूल नामक एक है। और नेक्स्ट है देश कला। तो ये निम्नलिखित रचनाएं हैं जो कि त्रिलोचन शास्त्री जी की हैं, तो आप याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है लिखा अस्सी नंबर, यानी कि लिखा है कि त्रिलोचन जी को अवध का किसान किस कवि, ठीक है, यहाँ पर लिखा है, फिर से क्वेश्चन पढ़ेंगे, त्रिलोचन जी को अवध का किसान कवि किसने कहा है? तो इनको जो अवध का किसान कवि की उपाधि मिली वो किसके द्वारा मिली? तो यहाँ पर लिखा है आंसर में त्रिलोचन शास्त्री को अवध का किसान कवि गजानन माधव मुक्तिबोध ने कहा है। याद रखिएगा, गजानन माधव मुक्तिबोध ने त्रिलोचन जी को अवध का किसान कवि कहा है, ये याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर दोनों के हैं, ठीक है। तो ये रहे अति लघुत्तरीय से संबंधित क्वेश्चन और आंसर। अब हम बढ़ेंगे अति लघु सॉरी अति लघुत्तरीय क्वेश्चन, मैंने आपको बताया अति लघुत्तरीय क्वेश्चन और उसका आंसर बताया। अब हम बढ़ेंगे जो मैंने बताया था लघुत्तरीय क्वेश्चन और आंसर की ओर। तो ये जो क्वेश्चन है जो फिल्टर करके मैंने रखे हैं तो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। मैथिली शरण गुप्त, गुप्त जी की बात हो रही है, यानी मैथिली शरण गुप्त, ठीक है। लिखा है कि गुप्त जी यानी कि मैथिली शरण गुप्त की भाषा शैली पर प्रकाश डाले, तो उनकी भाषा शैली कैसी थी उसके बारे में आप लोगों को लिखना है। तो आंसर में आप लोगों को लिख देना है गुप्त जी की खड़ी बोली भाषा को सशक्त बनाने में ही योगदान नहीं बल्कि आधुनिक कविता की विविध काव्य शैलियों के विकास का श्रेय भी उन्हें प्राप्त प्राप्त है। मुक्तक और प्रबंध दोनों में उनकी समान और सफल गति है, गत, गति थी, ठीक है। गुप्त जी प्रारंभ में ब्रज भाषा के कवि के बाद में वे खड़ी के प्रतिनिधि कवि बन गए। इसे प्रतिनिष्ठ एवं परिमार्जित करने का कार्य इन्होंने किया। कहीं ब्रज भाषा शब्द को लेकर तो कहीं संस्कृत निष्ठ बनाकर खड़ी बोली को उन्होंने समृद्ध बनाया। आधुनिक खड़ी बोली का इतिहास आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी एवं उनके निष्ठान, ठीक है, निष्ठावान अनुगामी गुप्त जी की तप साधना का इतिहास है। तत्सम बहुला संस्कृत, ठीक है, शब्दावली की यह भाषा आगे चलकर सरल बोलचाल वाली भाव व्यंजक भाषा बन गई। यहाँ उसमें, ठीक है, क्लिष्टता एवं दुर्बलता नहीं है और कलात्मकता, भाव प्रवणता, शुद्धता एवं मार्दों के साथ सरलता, सरसता उनकी विशेषता बन गई। और लिखा है कि शैली अथवा काव्य रूपों में दृष्टि से गुप्त जी ने अनेक प्रबंधात्मक रचनाएं की हैं, जिनमें महाकाव्य एवं खंड काव्य दोनों विधाएं सम्मिलित हैं। उनके एकाध, ठीक है, गीत नाट्य तथा उनके अनेक गीतात्मक रचनाएं भी मिलती हैं, जिनमें उपदेशात्मक शैली की प्रधानता है। तो ये इनकी कुल मिला के जो गुप्त जी की है ये भाषा शैली थी, जिस पे आप लोगों ने प्रकाश डालने का मतलब ये उनकी भाषा शैली कैसी थी उसके बारे में आप लोगों को डिटेल में लिखना है। इस क्वेश्चन का मतलब यही हुआ। तो जो गुप्त जी की यानी मैथिली शरण गुप्त जी की जो भाषा है आप सभी को मालूम हो गई है कि किस प्रकार की थी, ठीक है।
यहाँ पर बताया जा रहा है कि मुक्तक और प्रबंध काव्य काव्य दोनों में उनके समान और सफल गति थी, यानी कि मुक्तक और प्रबंध दोनों में उनके समान और सफल गति थी। गुप्त जी प्रारंभ में, याद रखिएगा, गुप्त जी ने सर्वप्रथम ब्रज भाषा के कवि के बाद, पहले इन्होंने ब्रज भाषा के कवि यानी कि पहले ब्रज भाषा के कवि बने और इन्होंने कुछ रचनाएं रची और उसके बाद लिखा है, लिखा है कि उसके बाद में वे खड़ी के प्रतिनिधि कवि बन गए, यानी खड़ी बोली के पहले ब्रज भाषा के थे और बाद में वो खड़ी बोली के प्रतिनिधि कवि बन गए। इसे परिनिष्ठित एवं परिमार्जित करने का कार्य इन्होंने किया। कहीं ब्रज भाषा शब्द को लेकर तो कहीं संस्कृत निष्ठ बनाकर खड़ी बोली को उनके समृद्ध बनाया। आधुनिक खड़ी बोली का इतिहास आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी एवं उनके निष्ठावान अनुगामी गुप्त जी की तप साधना का इतिहास है। याद रखिएगा, ये पहले ब्रज भाषा के कवि थे और कुछ रचनाएं रचने के बाद ये खड़ी बोली के प्रतिनिधि कवि बन गए थे। कुछ शॉर्ट ये मेन इसका पॉइंट है। अब इस पॉइंट से आप लोग इनके बारे में एग्जाम में क्वेश्चन आ गया तो डिटेल में आप लोग बना बना के लिख देंगे तो पूरे मार्क मिल जाएंगे आप लोगों को, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ेंगे जो कि लघु उत्तरीय का है। लिखा है कि मातृभूमि का केंद्रीय भाव स्पष्ट कीजिए। तो मातृभूमि का केंद्रीय भाव आप लोगों को स्पष्ट करना है। केंद्रीय भाव क्या है इसमें पढ़ेंगे। लिखा है कि परम वैष्णव मानवता की मूर्ति तथा राष्ट्रकवि मैथिली शरण गुप्त ने इस कविता में अपनी मातृभूमि की महत्ता का प्रतिपादन किया है। जिस पृथ्वी ने जन्म दिया उसमें धूल धूसरित होकर उपन्यास एवं उत्कर्ष मिला। जहाँ जीवन सार्थक हुआ वहाँ मन पुलकित हुआ, पुलकित एवं आनंदित हो जाता है। कवि की प्रबल मान्यता है कि यह पृथ्वी की जन्म, पालन पोषण एवं जीवन विकास का आधार एवं कारण है। इस मातृभूमि एवं पृथ्वी द्वारा भरण पोषण तथा, ठीक है, तक, सॉरी, भरण पोषण तक ही हमारा जीवन एवं अस्तित्व है। हमारा जीवन जीवनाधार अन्न यही पृथ्वी हमें देती है। इसके बदले में हम उसे, हमसे कोई अपेक्षा नहीं है। राष्ट्र कवि इस धारणा से अप्लवित, ठीक है, अप्लावित है, जिससे भी मेरे संबंध है जो हमारी प्रसन्नता का कारण है, उसमें इस मातृभूमि की महत्व एवं सत्ता व्याप्त है। तो मातृभूमि, मैं आपको बता दूं, जो राष्ट्र कवि श्री मैथिली शरण गुप्त जी हैं उनकी जो कृति है, ठीक है, या फिर आप कह सकते हैं जो रचना है, ठीक है, ठीक है, मातृभूमि, इसके बारे में बताया गया है। जो मातृभूमि कवि, मातृभूमि जो रचना है, ठीक है, वो मैथिली शरण गुप्त जी की ही है। इन्होंने अपनी मातृभूमि में महत्ता, महत्ता का प्रतिपादन किया, यानी कि ये जो उन्होंने कृति है इनकी मातृभूमि में महत्ता का प्रतिपादन किया है, जिसमें पृथ्वी के बारे में बताया गया है, जिसमें पृथ्वी ने जन्म दिया, उसी में धूल धूसित होकर उपन्यास में उत्कर्ष मिला, ठीक है। और इसमें मेन पॉइंट ये लिखा है कि यहाँ से पढ़िए, लिखा है कि मन जीवन हमारा, ठीक है, हमारा जीवन धारा अन्न यही पृथ्वी हमें देती है, यानी कि जो पृथ्वी माता है यहीं से हमें अन्न, ठीक है, जीवन धारा प्रोवाइड करती है या फिर देती है, इसके बदले में में उसे हमसे कोई अपेक्षा नहीं है। वही यानी कि कहने का मतलब ये है कि जो पृथ्वी है वो हमें जीवन देती है, अन्न देती है और भी बहुत सारी चीज़ें जो देती है, ठीक है। इसके बदले धरती हमसे कुछ अपेक्षा नहीं करती, हमसे उम्मीद नहीं करती, कुछ हमसे मांगती नहीं है। तो इसी के बारे में मातृभूमि के वर्णन इसमें पूरा इसके भाव का वर्णन किया गया है। यानी भाव वही हुआ कि एक जो मतलब कि पृथ्वी हुई या फिर ज़मीन जो है उसने हमें हर चीज़ दिया, लेकिन उस, उसने हमसे कोई अपेक्षा नहीं की है या उसने हमसे कुछ मांगा नहीं है, ये इसके बारे में बताया गया है, ठीक है। तो आप लोग एक से दो बार इस जो क्वेश्चन है इसका आंसर आप पढ़ेंगे तो मैं गारंटी के साथ कहता हूँ आपको समझ में आ जाएगा। एक दो बार में नहीं आएगा ये मैं कह सकता हूँ, लेकिन दो तीन चार बार पढ़ेंगे तो आंसर आपको पूरी तरह समझ में आ जाएगा, ठीक है। और इसमें लिखा है कि ठीक है, क्षमा, सहनशीलता, उपकार, दान, प्रेम, कृतज्ञता एवं मानवता का उत्तम भाव सिखाती है। ठीक है, अस्तु ऐसी पुण्य धर पृथ्वी को कब सतत प्रणाम करता है। यानी कि जो दान, प्रेम, कृतज्ञ एवं मानवता का उत्तम भाव सिखाती है, यानी कि जो पृथ्वी है ये सब हमें सिखाती है क्षमा, उपकार, दान, प्रेम, ठीक है, एक दूसरे में भेदभाव नहीं करने का, यानी कि मानवता जिसको बोलते हैं, ठीक है, उसमें ऐसे, ठीक है, ऐसी भाव सिखाती है। ऐसी पृथ्वी को कभी कहता सत सत प्रणाम, यानी कि हम भी उसको भी कह सकते हैं हाँ पृथ्वी हमारे लिए बहुत सारी चीज़ें करती हैं, उसके लिए हम भी प्रणाम करते हैं, जो कि कवि ने भी इस बात को रखा है, सही कहा है, ठीक है। और इसके बारे में आप लोग पढ़ लीजिएगा, फिलहाल मैं ज़्यादा नहीं इसमें लंबा खींचूंगा, तो आप लोग पढ़ लीजिएगा, समझ में आ जाएगा। और इसी में नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिखा है कि पंत की काव्य यात्रा पर प्रकाश डालिए। तो पंत की काव्य यात्रा के तीन, ठीक है, सोपान है जो कि निम्नलिखित है। पहले छायावादी रचनाएं, दूसरी प्रगतिवादी रचनाएं और तीसरी आध्यात्मिक, ठीक है। तो पहले आप लोग यहाँ पर देख रहे हैं, यहाँ पर पहला पढ़ेंगे, यहाँ पर पॉइंट लिखा है कि पंत ने अपनी छायावादी रचनाओं में प्रकृति के, ठीक है, मनोरम रूप का मधुर एवं सरस चित्रण किया है। उसकी छायावादी रचनाएं उच्छ्वास, ग्रंथ, पल्लव और गुंजन आदि हैं। पल्लव उनकी इस दौर की सर्वश्रेष्ठ रचना है। इस काव्यकृत की भाषा में लाक्षणिक, वै, ठीक है, वैचित्रिक विशेषण, ठीक है, विपर्याय, विरोध, चमत्कार, मानवीकरण, प्रतीक विधान, ठीक है, अन्योक्त विधान आदि विशेषताएं एक साथ विद्यमान हैं, ठीक है। ये है छायावादी रचनाओं के बारे में, ये पॉइंट याद रखिएगा, ये जो पैराग्राफ है छायावादी रचनाओं के बारे में। दूसरा जो है वो है पंत की प्रगतिवादी रचना, यानी कि दूसरा नंबर ये वाला प्रगतिवादी, ये दूसरा नंबर, दूसरा जो पैराग्राफ है ये प्रगतिवादी के बारे में लिखा है कि पंत की प्रगतिवादी रचनाएं प्रगतिशील चेतना से, ठीक है, ओतप्रोत हैं। इन रचनाओं में भावात्मकता और अभाव है और बौद्धिकता प्रखर है। इस काल की रचनाएं मार्क्सवादी दर्शन को आत्मसात किए हुए हैं। पंत ने अपनी, ठीक है, पंत ने अपने इसी मार्क्सवादी दृष्टि के आलोक में समाज के आप उपेक्षित एवं पददलित जनसमुदाय का यथार्थ एवं मनोज्ञ चित्रण किया। यानी कि जो इनकी जो प्रगतिवादी रचनाएँ हैं, इनमें इन्होंने मार्क्सवादी दृष्टि से आलोक, ठीक है, मार्क्स, मार्क्सवादी दृष्टि के आलोक में समाज की उपेक्षित एवं ठीक है, पददलित जनसमुदाय यथार्थ एवं मनोज्ञान का चित्रण किया है प्रगतिवादी रचनाओं में, ठीक है। और नेक्स्ट है कि पंत की काव्य यात्रा का तीसरा चरण आध्यात्मिकता, ठीक है, आध्यात्मिकता का पुट लिए हुए है। इस दौर की उनकी सशक्त रचनाओं में स्वर्ण किरण, स्वर्ण धूल और लोकायतन का नाम गिनाया जा सकता है। तो ये इनकी रही है तीसरी आध्यात्मिक, ठीक है, आध्यात्मिक, इसके बारे में आप लोग तीसरे पैराग्राफ में पढ़ लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है काव्य की, काव्य, ठीक है, प्रसाद की, यानी कि जयशंकर प्रसाद की काव्य भाषा भाषा पर प्रकाश डालिए। तो जो जयशंकर प्रसाद की जो काव्य भाषा है उस पर आप लोगों को लिखना है। लिखा है इसमें कि जयशंकर प्रसाद की प्रारंभिक कृतियाँ ब्रज भाषा में थी, यानी कि जो जयशंकर प्रसाद थे उनकी जो शुरुआत की जो कृतियाँ थी, जो शुरुआत की रचनाएँ थी वो ब्रज भाषा में थी। याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इस सेंटेंस से आप लोग एक पेज क्या डेढ़ पेज आसानी से लिख सकते हैं, ठीक है। जयशंकर प्रसाद की जो प्रारंभिक कृतियाँ थी वो ब्रज भाषा में लिखी गई थी, किंतु बाद में वो खड़ी बोली में लिखने लगे। याद रखिएगा, जयशंकर प्रसाद सबसे सर्वप्रथम जो इनकी कृतियाँ थी वो ब्रज भाषा में थी, लेकिन बाद में वो खड़ी बोली में रचनाएँ या फिर कृतियाँ लिखने लगे और लिखा संस्कृत के शब्दों की अधिकता तथा शैली की व्यंजनात्मक, ठीक है, व्यंजनात्मकता के फलस्वरूप उनकी भाषा में कुछ दृढ़ता आ गई, परंतु इसके साथ ही उनके काव्य में कोमलता तथा सरस, ठीक है, सरसता का किंचित अभाव नहीं है। प्रसाद जी की काव्य भाषा के संदर्भ में डॉक्टर रामशंकर त्रिपाठी का अभिमत दर्शनीय है। प्रसाद जी की भाषा में अतीव कोमलता, माधुर्य एवं सरस, ठीक है, सरसता है। शब्द विधान की दृष्टि से उनकी भाषा संस्कृत की तत्सम शब्दावली से युक्त है, अतः वह अनेक स्थानों पर द्रोह भी हो गई है। माधुर्य एवं प्रसाद गुणों, ठीक है, गुणों की उसमें अधिकता है। यदि उग्र भावों में उनकी भाषा, ठीक है, ओजस्वी एवं सु, ठीक है, सुतिर दायक है, तो प्रेम के प्रसंगों में वही, ठीक है, स्निग्ध, ठीक है, स्निग्ध कोमल हो गई है। उनकी भाषा का एक एक शब्द नपातुला है, मानो किसी चतुर शिल्पी ने नगीने जड़े हों। कहीं कहीं, ठीक है, कहीं कहीं गूढ़ वाक्य सूत्र जैसे लगते हैं, ठीक है, कहीं कहीं गूढ़ वाक्य सूत्र जैसे लगते हैं। उनकी भाषा का उदाहरण अवलोकनीय है, जो कि लिखा है कोमल कुसुमों की मधुर रात, ठीक है, सस्य सतदल का वह सुख विकास। तो ये इनकी एक पंक्ति है, या फिर आप कह सकते हैं इनका एक छोटा सा सेंटेंस है, ठीक है। तो ये इस प्रकार की रही है प्रसाद जी की काव्य भाषा, यानी कि पहले ब्रज भाषा में लिखते थे, बाद में खड़ी बोली में लिखने लगे। इसी तरह इनके जो भाषा है इसी पे थोड़ा आप लोगों को डिटेल में लिख देना कि इनकी भाषा कैसी थी, कोमल थी, सरलता थी, ठीक है, और भी इसमें माधुर्य भाव थी। तो बहुत सारी चीज़ें आप लोग बना बना के लिख दीजिएगा। एक दो बार इस क्वेश्चन का आंसर पढ़ेंगे तो पूरी तरह समझ में आ जाएगा। तो इस वीडियो में मैंने कुछ अति लघुत्तरीय और कुछ लघुत्तरीय क्वेश्चन रखे थे। आई होप आपको कुछ ना कुछ जरूर समझ में आएंगे। एक दो बार वीडियो और देखिएगा तो पूरी तरह समझ में आएगा। आपका कोई क्वेश्चन इसके अलावा तो कमेंट करके पूछे। कौन से सब्जेक्ट का नेक्स्ट मॉडल पेपर होना चाहिए कमेंट सेक्शन में बताएं। हम आपको मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।